जय हिंद दोस्तों, हम लोग पढ़ रहे थे एवरेज। तो एवरेज को बहुत ही बेसिक में, बिल्कुल आसान भाषा में, बिल्कुल आपकी लैंग्वेज में समझा रहे हैं कि क्वेश्चन कैसे कैसे बन सकते हैं। एग्जाम दे रहे हैं आप, एग्जाम नहीं दे रहे हैं, डजेंट मैटर, लेकिन एवरेज को समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो आगे की सवाल, इससे पहले वाली क्लास में हम सारे कॉन्सेप्ट समझा चुके हैं, एक बार चलो रिकॉल कर लेते हैं। यदि हमारे क्लास का एवरेज 50 किलोग्राम है, कोई बंदा 50 किलोग्राम का आ जाए क्या होगा? ग्रुप के एवरेज पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यदि हमारे क्लास का एवरेज 50 किलोग्राम है, कोई बंदा 50 किलोग्राम का चला जाए क्या होगा? हमारे क्लास कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यदि हमारे क्लास का एवरेज 50 किलोग्राम है, कोई बंदा 52 किलोग्राम का चला जाए क्या होगा? घट जाएगा, क्योंकि उसके थे कितने 50, ले कितने गया 52, तो दो ज़्यादा ले गया, तो दो ज़्यादा ले गया, हम सबको कम होगा नहीं होगा। यदि हमारे क्लास का एवरेज 50 किलोग्राम है, कोई बंदा 40 किलोग्राम लेके चला जाए क्या होगा? बढ़ जाएगा, क्योंकि उसके थे कितने 50, लेके कितना गया 40, तो जो 10 बच गया ना, तो 10 मैं रख लूँ, तुमको दे दूँ, तुमको दे दूँ, किसको दे दूँ, सबको बांटो। 10 रुपये बचे हैं ना, तो 10 रुपये सबको बांटो, भले कितना भी आए। यही था, एक कॉन्सेप्ट थे। और एक दो चीज़ और थी, यदि हमारे क्लास का एवरेज 50 किलोग्राम है, यदि हमारे क्लास का एवरेज 50 किलोग्राम है और किसी के जाने से एवरेज 48 हो गया, तो वो 50 से ज़्यादा ले गया होगा, कम ज़्यादा ले गया होगा 50 से। यदि हमारे क्लास का एवरेज 50 किलोग्राम है, किसी के जाने से एवरेज 53 हो गया, तो 50 से कम ले गया होगा, 50 से कम ले गया होगा, क्योंकि वो छोड़ गया होगा ना अपने, तभी तो हमारा एवरेज बढ़ा है। बस यही बातें थी, बिल्कुल देसी बातें, समझ में आ गया। पांच संख्याओं का औसत कितना है? 140, यानी कि जो पांच संख्याएं हैं इनका जो एवरेज है वो है 140। यदि उनमें से एक संख्या हटा दी जाए तो शेष चार संख्याओं का औसत कितना हो जाता है? 130। तो तदनुसार हटाई गई संख्या, तो जो रिमूव की गई है ना संख्या, तो जो रिमूव की गई है, अगर वो 140 लेके जाती क्या होता? मेरी बात को ध्यान से सुनना, पांच लोगों का एवरेज कितना था और एक संख्या रिमूव की गई है, तो अगर ये संख्या रिमूव की गई होती और ये 140 लेके जाती क्या होता? लेकिन इसके कारण एवरेज कितना हो गया? 130। शेष पांच लोग थे, पांच का एवरेज कितना था? 140, और चार का एवरेज कितना रह गया? 130। यानी कि किसी के जाने से एवरेज कितना कम हो गया? किसी के जाने से, किसी के एवरेज कम हुआ है तो वो ज्यादा ले गया होगा। कितने ज्यादा ले गया? 10। कितने ज्यादा ले गया? 10 मेरे ले गया, पूरे ग्रुप का। ग्रुप में लोग कितने थे? 5, एक तो चला गया, कितने? अच्छा, दिस इज 180, 140, 40, 180। क्लियर हुआ या नहीं हो पाया? तो हटाई गई संख्या कितनी थी? कितना भी वेरिएशन कर दे, आए जाए कुछ भी हो, जितनी बातें मैंने बता दी उससे ज़्यादा एवरेज में कुछ नहीं आ रहा। क्लियर हो पा रहा है? आगे बढ़े, नेक्स्ट।
अगला जो सवाल है वो क्या कह रहा है कि पांच संख्याओं का औसत सत्ताईस है। पांच संख्याओं का जो एवरेज है वो कितना है? सत्ताईस है। यदि उनमें एक संख्या निकाल दी जाए तो औसत पच्चीस हो जाता है। यानी कि एक संख्या रिमूव की गई है, एक संख्या रिमूव की गई है और ये संख्या का सत्ताईस लेके जाती क्या होता? इसके जाने से एवरेज कम हुआ है, कितना कम हुआ है? दो, तो ये ज्यादा ले गई होगी ना। अरे भैया किसी के जाने से एवरेज कम हो रहा है तो ज़्यादा ही ले गया होगा, नहीं ले गया होगा तो समझो मेरी बात, सब लोग पैसे इकट्ठे करो, तुम भी पचास रुपये डालो, मैं भी पचास रुपये डालूँ, अब मैं साठ रुपये लेके भाग जाऊँ। अब बताओ तुम्हारा भी कम हुआ नहीं हुआ? तुम्हारे चालीस रह गए, हमने पचास डाले, तुमने पचास डाले, कितने हो गए? सौ। मैं साठ लेके भाग जाऊँ, तुम्हारे कितने रह गए? चालीस। तुम्हारे कम क्यों हुए? क्योंकि मैं ज़्यादा ले गया। तुम्हारे कम क्यों हुए? क्योंकि मैं ज़्यादा ले गया। यही तो बात हो रही है कि पांच संख्याओं का एवरेज सत्ताईस था, एक संख्या जो रिमूव की गई है वो सत्ताईस लेके जाती, क्या होता? कोई फर्क नहीं पड़ता। वो कितने ज़्यादा ले गई? दो। एवरेज कितना कम हुआ है? इसका मतलब दो ज़्यादा ले गया, लेकिन मेरे थोड़ी ले जाएगा, पूरे ग्रुप का। और ग्रुप में लोग कितने थे? पांच। अब तो एक चला गया, कितने लोग रह गए? चार। सत्ताईस, चार दूनी आठ। नहीं आया। बातें पल्ले पड़ रही हैं, कोई दिक्कत तो ना हो रही है? का आगे बढ़े? चलो अगला देखो, कह रहा है किसी कक्षा में पचास विद्यार्थी हैं, पचास किलोग्राम का चला जाए और उसके स्थान पर नया आ जाए, ठीक है, जिसमें कक्षा का औसत भार डेढ़ किलोग्राम बढ़ जाता है, तो नया, हाँ शेख हो गए का आस्की में, तो नए विद्यार्थी का भार बताइए। जो न्यू वाले का बताना है, सुनो, जो गया है वो कितने किलो का लेके गया है? पचास किलोग्राम भार वाला विद्यार्थी चला जाता है, तो जो आया है वो पचास लेके आ जाता, क्या होता? लेकिन उसके आने से एवरेज बढ़ गया कितना? आधा किलो। एवरेज कितना बढ़ गया? एवरेज बढ़ता है तो पूरे, और ग्रुप में लोग कितने हैं? पचास, जिससे पिछहत्तर। इससे सस्ता क्या लोगे? सबसे सस्ता सबसे अच्छा। कोनो दिक्कत, कोनो आपत्ति? कितने लाया होगा? पिछहत्तर, तभी तो बढ़ेगा। नहीं आया समझो। अब समझो, नॉर्मली समझो, सब लोगों ने पचास पचास रुपए के इसी सवाल को देखते हैं। सवाल पे आओ, आ जाओ, ये बढ़िया स्कीम खो रहे हो। हाँ हाँ, किसी कक्षा में पचास विद्यार्थी हैं, पचास किलोग्राम वाला एक विद्यार्थी चला जाता है। मेरी बात सुनो, पचास लोग हैं, पचासों ने पचास पचास रुपए डाले हैं, तो एवरेज पच्चीस पचासी है। अब कोई बंदा पचास चला जाता, पचास लेके आ जाता, क्या होता? अब कोई बंदा पिचहत्तर लाए, कितना लाए? गया तो पचास का है, लाए कितना? तो पच्चीस किलो फालतू लाया है। ये पच्चीस किलो अकेले में जो लाया वही खाएगा, ये पच्चीस किलो सब लोग खाएंगे। और ग्रुप में लोग कितने? पचास। तो पच्चीस किलो को पचास लोग खाएंगे तो आधा आधा किलो खाएंगे नहीं खाएंगे, तभी तो एवरेज बढ़ा है आधा किलो। समझ में आया? बढ़ो आगे।
अगला जो सवाल है वो क्या कह रहा है कि जब 60 किलोग्राम भार वाले एक व्यक्ति को, जब 60 किलोग्राम भार वाले एक व्यक्ति को नए व्यक्ति से प्रतिस्थापित किया जाता है, यानी रिप्लेस किया जाता है, तो 25 व्यक्तियों के औसत भार में 1 किलोग्राम की वृद्धि हो जाती है। बात वही है, एक चला गया, एक आ गया, न्यू रिप्लेस हो गया। अगर 60 किलोग्राम का गया है, कितना नया प्रतिशत 60 का गया है और 60 का आ जाता क्या होता, लेकिन इसके आने से एवरेज कितना बढ़ा है, एक, कहना औसत भार में 1 किलोग्राम की वृद्धि होती है। एवरेज कितना बढ़ा है, और एवरेज बढ़ता है तो पूरे, एवरेज बढ़ता है तो पूरे, भाई लोग कितने थे, अब भी कितने हैं, तो बढ़ेगा एवरेज 25 का। This is 60, this is 25, this is 85। सही है, क्लियर हो रहा है नहीं हो रहा? आगे बढ़े, इसको देखो, कह रहा है एक नौका में 15 नाविकों का औसत वजन उस समय 1.6 किलोग्राम बढ़ जाता है जब उनमें से 42 किलोग्राम के स्थान पर नया नाविक आ जाता है। जो नया आया ना, नया 42 का गया है, 42 का आ जाता क्या होता, लेकिन इसके आने से एवरेज कितना बढ़ा, 1.6। एवरेज कितना बढ़ा, और एवरेज बढ़ेगा तो पूरे ग्रुप में लोग कितने हैं, 15, 24, ये हो जाएगा 24, क्योंकि 15 15 की 225 और 15 16 240, 240 का पॉइंट और जीरो खलास, तो बचेगा क्या, 24। तो 42 और 24 होता है 66। क्या होता है, 66। सही है, कोई दिक्कत तो ना हो रही, बता दियो भैया। बढ़े आगे, इस सवाल को देखो, एक कक्षा में 30 लड़कों की औसत आयु 10 वर्ष है, यदि उनमें शिक्षक की आयु को मिला दिया जाए तो औसत एक वर्ष बढ़ जाता है। 10 लड़के हैं, ओ सॉरी 30, 30 लड़कों का जो एवरेज है वो कितना है, 10। यही है, एक कक्षा में 30 लड़कों की औसत आयु कितनी है, यदि उनमें शिक्षक की आयु भी मिला दी जाए तो औसत एक वर्ष बढ़ जाता है। यानी कि अगर जो टीचर की आयु मिला दी जाए तो टीचर भी 10 साल का होता क्या होता, अगर टीचर भी 10 साल का होता क्या होता, कोई फर्क नहीं पड़ता, ना बालक पढ़ते ना मास्टर पढ़ता। अरे 10 बालकों का एवरेज कितना, 10, मास्टर भी कितने साल का, 10 साल का, ना बालक पढ़ते ना मास्टर पढ़ते, आराम से बातचीत होती है। ऐसा नहीं है। देखो ना बिहार में छोटे छोटे बच्चे निकल के आ रहे हैं, तीसरी क्लास का बच्चा, वो क्या नाम है उसका, रॉकी बॉय, कौन, बॉबी राज, बॉबी राज ना, बॉबी राज, वो तीसरी क्लास में पढ़ता है, हाई स्कूल वाले इंटर पढ़ाता, मैथ पढ़ाता है। अरे बिहार में कोट कोट के भरा है। हमारे यहाँ पे वो टैलेंट तो है, लेकिन इतना ज़्यादा बारीक पीस दिया कि साला दिखता ही नहीं है, नहीं निकल के आया। तो भाई बिहार में खतरनाक वाले बंदे निकल के आते। एक वो है और एक कोई सोनू नाम का दूसरा लड़का था। हाँ हाँ वो देखो ना, और अपने यहाँ पे कोई है पढ़ते ही नहीं कुछ। हाँ यूपी में खतरनाक वाले होते हैं। चलो भाई बिहार में वास्तव में एक टैलेंट निकल के आ रहा है अलग तरीके का, एक से एक खतरनाक बंदा, एक से एक खतरनाक बंदा। देखो सुपर थर्टी तुम्हारा खान सर, बॉबी राज वो वाला, ठीक है, सोनू, और दुनिया भर के तमाम चीज़ें वहीं से निकल के आ रही हैं, क्योंकि वो या तो वो करते हैं आर पार की लड़ाई, और हम करते हैं ना आर की लड़ाई ना पार की लड़ाई, जिंदगी काट रहे हैं। अच्छा एक बात सुनो, वहाँ पे क्या है, बेरोजगारी को संख्या ज़्यादा है, तो वहाँ पे क्या है कि उन्हें पता है कि अगर हमारा हस्त्र क्या होगा। यहाँ पे पता है क्या, अपना जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश है, इसमें कुछ खाने पीने का कुल मिला के हिसाब चल जाता है, खर्चा उर्चा मतलब देखो ना तो बाढ़ आती यहाँ पे, ना तूफान आता, ना कुछ भी होता, ना खतरनाक बीमारी आती कि एक तरफ से लपेट लिए, ऐसा कुछ होता नहीं। तो हमारी जो पूंजी है वो बच जाती है, तो वो ही खाते रहते हैं, तभी तो आगे नहीं बढ़ते, क्योंकि आप अगर कंफर्ट जोन में हैं तो ग्रेट थिंग्स आपके अंदर नहीं आएंगी। कंफर्ट जोन को छोड़ना पड़ेगा, और हम लोग कंफर्ट जोन में जी रहे हैं, क्योंकि खतरनाक वाले आती है कि बाढ़ आई, घर बनाया, घर ही ले गई, फसल ले गई, खेत ले गई, ऐसा कुछ होता है? कुछ नहीं होता है ना, कोई चेंजेस है। तो बात यह है कि हम लोग पढ़ने में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेते। अब बिहार में क्या है कि उन्हें पता है आर या पार, डी एम एस डी एम सबसे ज़्यादा कहाँ से बनते हैं, अपने यहाँ लगता है कि आसपास से कोई बनता है, और मुझे लगता है Bareilly तो सबसे ज़्यादा फैसिलिटी है, Bareilly तो सब, भाई सबसे ज़्यादा कॉलेज Bareilly में, सबसे ज़्यादा हॉस्पिटल Bareilly में, लेकिन है किसके बाहर लोगों के जो बाहर से आए हैं, लेकिन हम लोग नहीं पढ़ते। पढ़ते हैं भाई, देखो ना रेशियो में पढ़ते हैं, लेकिन रेशियो देखो ना, आगरा में दो हज़ार लड़के सेलेक्ट हैं दरोगा में, मेरठ में डेढ़ हज़ार, अपने Bareilly में दो सौ, Bareilly मंडल में दो सौ, खाली Bareilly Bareilly में एक सौ चार हैं, पूरी Bareilly Bareilly में कितने एक सौ चार, आगरा में दो हज़ार, मेरठ में कितने हैं डेढ़ हज़ार, ऐसे हैं पास। तो मतलब रेशियो ज़्यादा है का भाई, एक सौ चार लड़के हैं पूरी Bareilly में, कहाँ से कहाँ शुरू होती है, Bareilly का नाम है हर जगह, लेकिन पढ़ने वाले कहाँ selection है? selection है क्यों? कंफर्ट जोन में जी रहे हैं, बाप थोड़े बहुत कमा लेते हैं, खर्चा चला लेते हैं, बात खत्म। ये दिक्कत है, कंफर्ट जोन को छोड़ना पड़ेगा। देखो जिसने कंफर्ट जोन को छोड़ा है सफलता हासिल की है। किसी को देख लो उठा के, किसी को एक्स वाई जेड उठा के देख लो, सबसे ज़्यादा टैलेंट निकल के आ रहा है कहाँ से, या तो बिहार से, या तो देखो बिहार में डी एम एस डी बनता है, और केरला तमिलनाडु साउथ में चले जाओ तो साइंटिस्ट बनते हैं। ये चीज़ें हैं, है नहीं है? और हम लोग कुछ नहीं बनते।
रे, रेशियो की बात कर रहे हैं हम लोग, बनते हैं लेकिन जो बनना चाहिए, जो होना चाहिए वो तो नहीं है ना। अरे बनते तो हैं ही, हल्का फुल्का तो हर जगह होता है। चलो, एक कक्षा में तीस लड़कों की औसत आयु कितनी है? दस वर्ष। यदि उनके शिक्षक की आयु मिला दी जाए तो औसत कितना बढ़ जाता है? एक वर्ष। मेरी बात को ध्यान से सुनो, अगर टीचर भी दस साल का होता क्या होता? टीचर के आने से एवरेज कितना बढ़ा? और एवरेज बढ़ता है पूरे ग्रुप में लोग हो इकतीस, तीस तो बालक थे, एक मास्टर आ गया, कितने हो गए? इकतीस। तो this is इकतालीस, दस प्लस इकतीस मतलब कोनो दिक्कत? आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। इसको देखो भाई, उनतालीस छात्रों की कक्षा की औसत आयु कितनी है? पंद्रह वर्ष। उनतालीस छात्रों की जो एवरेज है वो कितना है? पंद्रह। आगे बढ़ता है, यदि अध्यापक की आयु भी जोड़ दी जाए तो औसत आयु तीन माह बढ़ जाती है। महीने का है, साल नहीं का है। तो जो टीचर है अगर वो पंद्रह साल लेके आता तो क्या होता? ये पंद्रह ईयर है ना, उसके आने से एवरेज कितना बढ़ा? तीन महीने। तीन महीने मतलब मंथ। अगर एवरेज तीन महीने बढ़ा है तो एवरेज तो बढ़ेगा भाई पूरे ग्रुप का। और ग्रुप में लोग कितने थे? उनतालीस बालक थे, चालीस में कौन आ गया? मास्टर। तो ये चालीस ग्रुप बढ़ेगा इनका सबका। ये पंद्रह साल है और चार तीन बारह, एक सौ बीस महीने हैं। एक सौ बीस, ये पंद्रह साल है और एक सौ बीस महीने का मतलब दस साल है। दस साल है, अरे एक सौ बीस महीने का मतलब दस साल, पंद्रह और दस पच्चीस साल। तो मास्टर कितनी साल का है? By four year, year four साल। सही है, क्लियर हो पा रहा है? आगे बढ़े, चलो आगे फिर इसको देखो। आ, किसी विद्यालय में आठ अध्यापकों की औसत आयु चालीस वर्ष है, उनमें से पचपन वर्ष के अध्यापक की मृत्यु हो जाती है, उनतालीस वर्ष के एक अन्य अध्यापक की नियुक्त कर लिया जाता है, तो विद्यालय में अध्यापक की वर्तमान औसत आयु क्या है? मेरी बात को ध्यान से सुनना। आठ लोग जो थे इनका जो एवरेज कितना था? किसी विद्यालय में आठ अध्यापकों की औसत आयु कितनी है? चालीस वर्ष है। उनमें से पचपन वर्ष का अध्यापक की मृत्यु हो जाती है और उनतालीस वर्ष के एक अध्यापक की नियुक्ति कर लिया जाता है। तो विद्यालय में अध्यापक की वर्तमान औसत आयु कितनी है? मेरी बात को ऐसे समझो, हम लोगों का एवरेज है पचास किलोग्राम, कितना है? कोई बंदा साठ किलो का चला जाए, कितने का चला जाए? साठ किलो का चला जाए, कितने का चला जाए? साठ का। और कोई बंदा पैंतालीस का आ जाए तो ओवरऑल पंद्रह की कमी हुई नहीं हुई। गया था साठ का, आया है तो पंद्रह मेरी उम्र से निकालोगे तुम? तुम्हारी उम्र से निकालें, तुम्हारी उम्र से जो पंद्रह निकलेगा वो सबकी उम्र से निकलेगा। बस आठ लोगों का एवरेज चालीस था, जिसमें से हुआ क्या कि पचपन के गुजर गए और उनतालीस के आ गए। यही बात है, पचपन के गुजर गए और उनतालीस के आ गए, यही तो हुआ। ये तो एवरेज है ना। अरे मेरी बात को ध्यान से सुनना, ऐसे मायने जो भी हुआ डजेंट मैटर, मेरी बात को सुनो। ओवरऑल हुआ क्या, चलो ऐसे देखते हैं। पचपन का चला गया बंदा, पचपन का तो गया, लेकिन आया कितने का, कितने कमी हुई? सोलह की। ये सोलह मैं भरूं, तुम भरोगे, सोलह कौन भरेगा? आठ हो भरो। अगर सोलह की कमी हुई है, पूरे ग्रुप में सोलह की कमी हुई है ना, और ग्रुप में लोग कितने हैं? आठ, तो एक बंदे कितनी कमी हो जाएगी? दो की। तो चालीस पहले था, दो कम हो जाएंगे, कितने हो जाएगा? अड़तीस। नहीं आया। फिर समझते हैं एक बार और, रुकिए। देखिए हम ये कह रहे हैं कि किसी विद्यालय में आठ अध्यापकों की औसत आयु कितनी है? चालीस वर्ष। कितनी है? चालीस वर्ष। उनमें से पचपन वर्ष के अध्यापक की मृत्यु हो जाती है और उनतालीस वर्ष का एक अन्य अध्यापक नियुक्त कर लिया जाता है। इसमें से गया कितने का? पचपन का। और आया कितने का? उनतालीस। जो भी चेंजेस हुआ है ये फर्क कितने पड़ेगा? आठ लोगों पर पड़ेगा। अरे यहाँ इसको अलग मान लो, इसको अलग मान लो, मैंने अलग कह दिया कि पचपन गया है और उनतालीस आया है, मतलब सोलह गया, सोलह गया। अरे पचपन आया है और उनतालीस गया है, सॉरी पचपन गया है और उनतालीस आया है, तो ओवरऑल क्या हुआ? सोलह गया, तो सोलह मेरे जाएंगे, आपके जाएंगे, पूरे ग्रुप के जाएंगे। जो सोलह है वो किसके जाएंगे? पूरे। तो यानी एक सबका कितना जाएगा? दो। पहले एवरेज कितना था? चालीस, दो दो कम हो जाएगा, कितना जाएगा? सही है, दिक्कत तो ना हो रही? आगे बढ़े। यदि चार बच्चों की औसत आयु कितनी है? बारह वर्ष, और इन बच्चों और उनके माता पिता की औसत आयु कितनी है? बीस वर्ष, तो पिता की आयु कितनी है? चार बच्चों की जो एवरेज है वो कितना है भैया? बारह। तथा इन बच्चों और उनके पिता, और इन बच्चों और उनके पिता की औसत आयु कितनी है? बीस। ठीक है, यानी कि पांच का जो एवरेज कितना है? कितना है? बीस। ठीक है, तो इनके पिता की देखो चार ये बच्चे ही हैं और पांच में कौन है? चार बच्चे और इनका पापा। तो इनके जो फादर थे, मेरी बात को ध्यान सुनो, पापा भी बारह साल के होते तो क्या होता?
कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई दिक्कत? ठीक है, यहाँ फर्क पड़ता, ये बाप नहीं बन सकता। ठीक है, हाँ, चार लोग एवरेज कितना, तो पांच लोग एवरेज कितना, तो आया कौन है इसमें? बाप। अगर बाप भी बारह साल का होता क्या होता? कोई फर्क नहीं पड़ता, <laughs> नाम का बाप होता। अगर एवरेज कितना बड़ा है? आठ। एवरेज कितना बड़ा है? एवरेज बड़ा है आठ, और एवरेज बढ़ेगा पूरे ग्रुप में लोग कितने? अब तो पांच हो गए। अब तो बातें वही हैं, बस इसको थोड़ा सा लैंग्वेज को चेंज किया गया है, आपका तरीका बदलने वाला नहीं है। पूरा एवरेज नस्ते नाबूद हो जाएगा लेकिन आपका तरीका नहीं बदलेगा। इसी तरीके से आप निपटा दोगे कि चार लोगों का एवरेज बारह था, अगर एक नया व्यक्ति आ जाता तो एवरेज बीस हो जाता, तो एक नया व्यक्ति आता तो पांच लोग नहीं हो जाते। तो वही तो बात कही है कि पांच का एवरेज कितना बीस, तो जो आया है वो बारह लेके आता क्या होता? उसके आने से एवरेज कितना बढ़ा? एवरेज बढ़ेगा पूरे। मैं तो कह रहा ये लैंग्वेज और आसान है, ये लैंग्वेज और आसान है कि ये चार का एवरेज बारह, पांच का एवरेज बीस, तो पांच जो आया है वो बारह लेके आता क्या होता? कोई फर्क नहीं पड़ता। एवरेज कितना बढ़ा? आठ, एवरेज बढ़ेगा पूरे ग्रुप का। तो चालीस और बारह बावन, ये सवाल का उत्तर है। सही है? अरे आगे बढ़े, क्लियर हो पा रहा है या नहीं? इसको देखो भाई, छत्तीस छात्रों के समूह की औसत आयु कितनी है? चौदह बरस है। उनमें जब उनमें शिक्षक की आयु भी सम्मिलित कर दी जाती है तो औसत एक वर्ष बढ़ जाता है। शिक्षक की आयु कितने वर्ष है? इस क्लास में और कर लो, बाकी अगली क्लास में हम इस टाइप के क्वेश्चन छोड़ेंगे। ठीक है, क्लियर हो पा रहे हैं नहीं हो पा रही बताओ। समझते हैं। छत्तीस छात्रों के समूह की औसत आयु कितनी है? चौदह वर्ष। छत्तीस छात्रों का जो एवरेज है वो कितना है? चौदह वर्ष। जब उसमें शिक्षक की आयु भी सम्मिलित कर ली जाती है तो औसत एक वर्ष बढ़ जाता है, यानी कि टीचर आ गया। अगर टीचर भी चौदह साल का होता क्या होता, लेकिन टीचर के आने से एवरेज कितना बढ़ा है, और एवरेज बढ़ता है तो पूरे। अब ग्रुप में लोग कितने हैं? छत्तीस तो पहले थे ना, एक टीचर आने से कितना हो गया? सैंतीस। ये है चौदह और ये है सैंतीस, और सैंतीस चौदह होता है इक्यावन। ये सवाल का आंसर है, ये सवाल का आंसर है। कोई दिक्कत? अरे कोई आपत्ति, कोई विपत्ति? बढ़े आगे। हो गए भाई दस क्वेश्चन, हाँ बीस हो गए। हर क्लास में हम दस ही क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि एक सीक्वेंस बन जाएगा ना, एक सीक्वेंस बन जाएगा तो कोई भी अगर क्लास देख रहा है तो उसे पता है ना हर क्लास में कितने क्वेश्चन है, दस। अगर पांचवी क्लास देख रहा है तो क्वेश्चन कहाँ से हो जाएंगे? पचास से देख लेगा ना खुद ही ऑलरेडी। तो कोई दिक्कत, कोई आपत्ति, कोई विपत्ति तो नहीं हो रही है। तो आप लोग नीचे क्वेश्चन निपटाइए, आराम से क्वेश्चन सॉल्व करिए। हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और पढ़ाई करने में व्यस्त रहिए।